Hello friends, welcome Radha cooking blog. आज हम बनाएँगे matar mushroom masala curry. Matar mushroom masala curry बनाने के लिए सबसे पहले हम मसाला रेडी करेंगे। पहले गैस पे कढ़ाई रखेंगे। कढ़ाई गरम हो गया है, अब हम उसमें थोड़ी जीरा रख डालेंगे। जीरा गरम हो गया, अब हम उसमें चार कटी हुई प्याज, चार मीडियम साइज़ के टमाटर, तीन हरी मिर्ची, उसको तीन डाल के तीन से चार मिनट तक उसको मीडियम फ्लेम में रखेंगे। चार मिनट के बाद गैस बंद कर देंगे। उसके बाद हम ठंडा होने के बाद उसका पेस्ट बना के तैयार करेंगे। उससे बस थोड़ी सी सॉफ्ट होने तक ही हम गैस पे रखेंगे। चार मिनट में ये हो जाएगा। उसके बाद हम उससे पेस्ट बना देंगे। ठंडा होने के बाद ही बनाएँगे, गर्म में बिल्कुल भी उसको पेस्ट नहीं बनाने का है। अब हम मशरूम को अच्छे से धो देंगे। अच्छे से धोने के बाद उससे कट कर लेंगे। मशरूम धो के कट हो चुका है। अब हम उसमें डालेंगे हाफ़ टेबल स्पून हल्दी पाउडर। हाफ़ टेबल स्पून हल्दी पाउडर डाल देंगे। हाफ उसके बाद हम उसमें टू टेबल स्पून मिर्ची पाउडर डालेंगे। आपको जितना तीखा चाहिए आप आपके हिसाब से डाल सकते हैं। मैं उसमें दो टेबल स्पून मिर्ची पाउडर डाली हूँ। उसके बाद हम उसमें आधा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। उसके बाद मैंने अदरक और लहसुन को कद्दूकस करके इस पर डाल दी हूँ। अदरक और लहसुन डाल देंगे। उसके बाद हम उसमें डाल देंगे हाफ़ चम्मच, वन एंड हाफ़ चम्मच दही डालेंगे। और अब हम उसमें थोड़ी सी कस्तूरी मेथी डाल देंगे। उसके बाद कस्तूरी मेथी डाल के हम उसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करके उसको आधा घंटे के लिए हम ढक के रख देंगे। आधा घंटा में मशरूम में सारा मसाला आ जाएगा, आधा घंटा मसाला का फ्लेवर आ जाएगा, तब तक हम उसको ढक के रख देंगे। इसमें नमक बिल्कुल भी नहीं डालने का है। अगर हम नहीं डालने का, हम अगर उसमें नमक डाल देंगे तो मशरूम का मस पानी छोड़ देगा, इसलिए हम उसमें नमक बिल्कुल भी नहीं डालना है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई गर्म हो गया है, उसमें थोड़ी ऑयल डाल देंगे। ऑयल डालने के बाद हम उसमें अभी जीरा डालेंगे। जीरा गर्म हो चुका है। अब हम उसमें दो तेज़पत्ता डाल देंगे, दो इलायची डालेंगे।
और थोड़ी सी दालचीनी डाल देंगे। इसको थोड़ा सा भुनने के बाद हमने जो मसाला बना के रखे थे, जो मसाला तैयार किए थे पेस्ट, उसको अभी डाल देंगे। आप इसी तरीक़ा से एक बार बना के देखिए, बहुत टेस्टी बनता है। अब मसाले को अच्छे से भून देंगे। मसाला अच्छे से भूनने के बाद दो से तीन मिनट तक उसको भुनेंगे। जब दो से तीन मिनट हो जाएगा, उसका थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा। अब देखिए, अब इसका कलर चेंज हो चुका है। अब हम उसमें मटर डाल देंगे। मटर डाल के उसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे। मटर मिक्स होने के बाद जो हमने मशरूम रखे थे जिसमें, वो मशरूम सारा इसमें डाल देंगे। हम मशरूम में ऑलरेडी हल्दी, मिर्ची सारे डाले हैं। अभी इसमें हमको हल्दी डालने की ज़रूरत नहीं है। अभी अच्छे से मिक्स हो चुका है, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद हम इसको ढक के दो से तीन मिनट तक रख देंगे। अब तीन मिनट हो चुका है, अब हम उसमें थोड़ी नमक डाल देंगे। स्वाद अनुसार आपको टेस्ट के मुताबिक आप नमक डाल देंगे इस पर। नमक डाल के उसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। फिर से उसको तीन मिनट तक ढक के रख देंगे। अब जो मशरूम का पानी रहेगा, पानी निकल जाएगा, पानी में ही मशरूम पक जाएगा। अब देखिए, अब इसमें से पूरा मशरूम पक चुका है, मटर भी उसमें पक चुका है। अब हम ग्रेवी के मुताबिक थोड़ी सी इसमें पानी डाल देंगे। हम लोग को जितना ग्रेवी चाहिए उसी हिसाब से पानी डाल देंगे। मैं उसमें आधा कप पानी डाली हूँ। अभी उससे धीमी आंच पे पाँच मिनट के लिए पकाएँगे। धीमी आंच पे पाँच मिनट पका देंगे ढक के। पाँच मिनट हो चुका है। अब हमारा matar mushroom masala Curry बनके तैयार है। आप इसको गरम गरम रोटी या चावल के साथ खाइए, बहुत स्वादिष्ट बनता है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। Thanks for watching my video.